अगर आपके शरीर में बार बार विटामिन बी ट्वेल्व या मल्टीविटामिन्स की कमी हो जाती है, कैल्शियम की कमी हो जाती है, आयरन की कमी हो जाती है, विटामिन डी थ्री की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से आपके शरीर में स्फूर्ति कम हो जाती है, आपके मसल्स में पेन रहने लगता है, आपके जोड़ों में दर्द रहने लगता है, आप थकावट का एहसास होने लगता है, तो उसके पीछे आयुर्वेद में कुछ कारण बताए गए हैं। आयुर्वेद में ऐसा बताया गया है कि हम हमारे खाने में छह रस होते हैं, जिसे षड रस कहा जाता है। मीठा, खट्टा, नमकीन, तीखा, कड़वा और तुरा। ये छह जो रस हैं ये हमारी बॉडी में उचित मात्रा में जाने चाहिए। ज़्यादातर लोगों का ऐसा होता है, कुछ लोग मीठे का ज़्यादा सेवन करते हैं तो उस, उनको कोई बीमारी हो जाती है। कुछ लोग खट्टा ज़्यादा खाते हैं तो उनको मसल्स पेन है, जॉइंट पेन है, वैसी बीमारियां हो जाती है। कुछ लोग नमकीन ज़्यादा खाते हैं, उन्हें हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है। कुछ लोग तीखा ज़्यादा खाना खाते हैं, उन लोगों को हाइपर एसिडिटी हो जाती है। यानी कि हमें हमारे खाने में छः के छः रस को बैलेंस मात्रा में लेना चाहिए। अगर छः रसों का सेवन हम बैलेंस करके लेते हैं तो हमारे शरीर में कोई भी बीमारी नहीं होती है। मतलब कि मीठा है, खट्टा है, तीखा है, ये एक श्रेणी में आते हैं। अगर मीठा, खट्टा और खारा ये हम ज़्यादा खाते हैं तो उसका मारण जो है उसके सामने आपको तीखा, कड़वा और तुरा ये रस को सामने सेवन करना पड़ेगा एज ए मेडिसिन या खुराक में। अगर ये छः के छः रस का आप समान मात्रा में सेवन करते हैं तो आपके शरीर में आप मानिए कोई भी विटामिन या मिनरल की डेफिशिएंसी कभी भी नहीं होगी।